हेलो एवरीवन आज का हमारा पाठ हिमाल्य की बेटियां यह बसंत भाग एक का पाठ है और आज हम इसकी समरी कर रहे हैं लेखक ने जब नदियों को हिमाल्य की कंधे पर चड़ा हुआ देखा तो उन्हें लगा कि यह तो काफी पतली हैं जो समतल मैदानों में विशाल दिखाई देती थी यानि कि जो बड़ी नदियां दिखाई देती थी वहवास्तों में बहुत छोटी थी और शुरू में हम यह देख रहे हैं कि यह पार्ट लेखक नागारजुन लिखा है जिसमें उन्होंने हिमाल्य और उससे निकलने वाली नदियों के बारे में बताया हिमाल्य से बहने वाली गंगा, जमुना, सतलूज, आदी नदियां दूर से लेखक को शांत दिखाई देती थी और साथी गंभीर भी दिखाई देती थी किस तरह से गंभीर दिखाई देती थी जैसे किसी उच्च घराने की महिलाएं हों लेखक उनको देखकर के उनके प्रती श्रद्धा के भाव से भर जाता है, उसके मन में नदियों के प्रती श्रद्धा उत्पन हो जाती है, श्रद्धा के भाव आ जाते है लेखक को हिमाले की इन बेटियों की बाल लीलाओं को देखकर आश्चरिय होता है यानि अचरज होता है बाल लीला किसे कहते हैं बच्पन में जो बालक लीलाओं करते हैं उसे बाल लीला कहा जाता है हिमाले की इन बेटियों का ना जाने कुन सा लक्षे है यानि कि ये नदिया क्या लख्षे लेकर के चल रही है क्या इनका एम है जो इस प्रकार से बेचेन होकर बह रही है नदिया बर्फ की पहाड़ियों में घाटियों में और चोटियों पर लीलाई करती है लीला यानि अपनी एक्टिंग करती हैं इधर उधर बहती हैं तो लेखक को लगता है कि देवदार, चीड, सरसों, चिनार आधी के जंगलों में पहुँचकर शायद इन नदियों को अपनी बीती हुई बाते याद आ जाती होंगी जो उनका पहले का समय बीता है वो उन्हें याद आ जाता होगा सिंधु और ब्रमपुत्र दो महा नदियां हिमाले से निकल कर समुंद्र में मिल जाती हैं हिमाले को ससुर और समुंद्र को उसका दामाद कहने में लेखक को कोई जिजक नहीं हो रही है कालिदास के यक्ष ने अपने मेगदूत से कहा था कि बेतवा नदी को प्रेम का वीनिमें देते जाना जिससे पता चलता है कि कालिदास जैसे महान कवी को भी नदियों का सजीव रूप पसंद था सजी उरूप यानि उनका मानविय करण यहाँ पर किया गया है मानवों से उनकी तुलना जो है करी गई है काका कलेल करने भी नदियों को लोकमाता कहा है लोकमाता कहने का तद पर यह क्या हुआ कि नदियों का यहाँ पर भी मानविय करण किया गया है उन्हें मनुष्य से तुलना करके उन्हें मानव के समान बताया है लेकिन लेखक इन्हें माता से पहले बेटी के रूप में देखते हैं यनि नदियों को कभी हिमाले की बेटीयों के रूप में देखते हैं कई कवियों ने इन्होंने बेहनों के रूप में देखा लेखक तिबबत में सतलुज के किनारे जो सतलुज नदी है उसके किनारे पैर लटका कर बैठने से वे इससे काफी प्रभावित हो गए थे अभी हम कठी जो शब्दाय है उसकी बात कर लेते हैं पाठ में तो संभरांत एक शब्दाया है उसका दाजपरि है सभ्भे गोतुहल एक शब्दाया है जिसका मीनिंग है जिग्यासा या जानने की इच्छा बिश्मे यानि आश्चेरिय बाल लीला यानि बचपन के खेल प्रेसी प्रेमिका अधित्यकाई पहाड के उपर की समतल भूमी उपत्यकाई चोटिया लीला निकेतन लीला करने का घर यक्ष यक्ष जो है यहाँ पर यक्ष का प्रेव किया गया है जो काली दूत ने एक नाटक लिखा था मेग दूत उसके मुख्य पात्र है प्रतिदान यानि वापस सचेतन यानि सजीव प्रेम मुदित यानि खुशोना खुमारी नशा बलिहारी कुर्बानी अगर आप इन कठी शब्दों के मिनिंग को याद कर लेते हो तो पार्ट को समझने में बहुत आसानी होने वाली है और इस सिद्धे के वीडियो के लिए देखते रहे है चैनल को थेंक्यो फोर वाचिंग